हेलो दोस्तों मॉस्ट वैलकम अपने जिमें तो नो पता है कि साइंस दे चैप्टर वाइस एंसीग्यू चाल रहे है तो एंसीग्यू अपना वैल्यूबल इंफरमेटिव ते जिनने जादा मॉस्ट मॉस्ट इंपोर्टन एंसीग्यू होनगे सिर्फ आपा हो ही करने है जेड़े थोड़े एक्जाम दे पॉइंट ओ व्यू तो बोखोट ज्यादा वैल्यू रख दे होनगे जेड़े बच्चा ने पिछलिया वीडियो देखिया है उनना नो एस चीज़ दा पता होगा अपा शुरू कर दे हो बिना टाइम वेस्ट की तो सिर्फ एक चीज़ कहने चाओंगा बिल्कुल थोड़े टाइम मिल लओंगा एक चीज़ याद रखे हो जिनना जल्दी ते जिनना वदिया रिस्पोंस होगा थोड़े उननी जल्दी तो नो नेक्स्ट वीडियो मिलने ग नमबर सिक्स्टीन कोश्टन बाल ओहो बारी कारण है जो किसे वस्तू दी विराम अवस्ता जा एक समान गतीनों थी अवस्थानों ठीक है बदल दिन दा है बदलन दी कोशिश कर दा है बराबर रख दा है एक ते भी दो में इंदे विच कोश्टन की आपने को लेकियो ना दे ने की कहा बाल एक ओ बारी कारण है थीक है जड़ा वस्तू दी विराम अवस्ता या इक समान गतीनों बदल दिन दा है या बदलन दी कोशिच कर दा है या बराबर रख दा तो अपना राइट अंसर किया होगा दो में बदल भी दिन दा थे बदलन दी कोशिच window में वेचली वीडियो देवाची का लेकिती है, संतूलित जर्प ले Famja कि मतलने गर्मानाना की होगा, जीरो होगा, बदल जाौगा, अग्ये वालनोँ जाौगा या विरोध करूगा, उस दिभी संतूलित बाद जर्प लगुगा घर्माना होगी या कि कोई भी जड़ी तब्दिली नहीं आओगी ता ओकी है फिर जीरो होगा ठीक है नेक्स अलदे हैं आपमा वस्तु दा ओहो गोन जिस करके ओहो बारी बल लगाए बगैर वस्तु अपनी विराम या गती दी वस्तानों नहीं बदल सकती है उन्हों की केंदे है देखो एथे कहल किती है कि वस्तु पर ओकेडा गोना है जिस नहीं जिदनाचरों बारी बल नहीं लगदा उन्हों आवदी वस्ता पेच चेंजीस नहीं कर सकते है जड़ता इनर्षिया ठीक है नमबर 18 नथफड आउगा अपने जड़ता नेक्स सलदे हैं किसे वस्तु दे पुप्ज एते वेग जिस नल गती कर रही है गुणन फ़लनु वस्तु दा केंदी है ओना दौँ आँ दे किने पुण एते वेग दे गुणन फ़लनु की केंदी है ठीक है समवेग अंतिम वेग कुल वेग या कुल दूरी अमने राइट अंसर किया होगा देखो किन्ने कन्फ्यूजिंग किन्ने ज्यादा वदिया कोस्टन है खुद देख सकते हैं पेलना किया से खुद साथे हैंड रीटर नोटस है पीडिएफ थोनू ग्रोप देवेच मिल जाने हैं वेबसाइट दे जाके देख लो अंसर की अपलोड किती होई है गेड़े बच्चा नहीं देखनी है ता 19 अपने को राइट अंसर आएगा समवेग ठीक है समवेग नेक्स चल देएं 20th वाल बाल्दी सीजी है इकाई मोस्ट इंपोर्टन कोश्चन मोस्ट मोस्ट इंपोर्टन कोश्चन है बाल्दी जडी सीजी इस इकाई है उकेड़ी है पर वेग है किलोग्राम मीटर सेकिंड माइनस वन डाइन ते पार अपना राइट अंसर किया होगा बाल दी CGS1 पुच्छा गया थे ता ओ अपने को लाओगा 20 अधा डाइन ठीक है डाइन नेक्स चल देए इस सारे चीज़ां कंसेप्ट अपा थ्यूरिस देविच क्लियर किते हो यह हुन थोड़नु सिर्फ किलोग्राम cash 1- inability ता हमना राइट अंसर किया हुगा कि बाल धी SI unit की अपने को ले ओ है गिया अपने को ले निउटन थेक है किया न्यूटन थे बाल स्च आपने को ले फोर्मूला फॉर्स दा केड़े नियं करिद इद र्फॉर्स вспॉर्मॉल выпол मिलदा आप अनुतिन ना दे विच्छों तो उसी कमेंट बोक्स दे विच अंसर दसना है ए थोटा सामी लोगी होवर कला कुस्टन है नेक्स चल देए जेकर किसे वस्तूदा पुंज M है तो वेग V ठीक है तो उस वस्तूदा सम वेग M plus V, M minus V, M multiply V, M divide V एक चीज एक ते आंच रखे हो जेड़े तो बच्चे ते आनल लेक्चर ला रहे है उनना तो एक उस्तन आंसर पता होगा तो जेड़े ने नहीं ते आन दे रहे है उनना नो मैं हों दसना है क्यों मैं क्या समवेग नाल नो मैं क्लीर कर हैं तो इस चीज जेड़ ख्यार रखना है तो सुई सार यहां ठीक है समवेग नू किस अखरनाल दरसाया जान दा है M नाल, V नाल, G नाल या P नाल तो आपने राइटर आपने को लाओगा नंबर 4 P छोटे अली ठीक है एक चीज थोनू मैं दसने चौना है एक होजे question होर लेन लाई थोड़ा response ज़रूरी है जिननी जलदी ते किनना टाइम लाग गया तुसी सिर्फ एक कमेंट देना है करना कि यह जल्दी यह लाइक नपके कमेंट करके उन्हों अपने फ्रेंट से जनाल शेयर कर देना है जिड़े स्टडी कर रहे है बस तुसी होर कोश्वी नी करना ना पेड चार्जेस कोश्वी नी थे जड़ता बस थे जड़ता वस्टूदा है मोस्ट इंपोर्टेंट कोश्चन जयड़े बच्चा ने इनर्शिया नहीं किती होई ता मैं स्पैसली वीडियो बनाई होई है प्ले लिस्ट जाके देख लो specially Narsitya the topic देक video बनी होगी है पंजाबी दे वेच टाएक तरह नहीं दी है दो या तेन या चार तबना right answer क्या होगा 25 दा होगा अपने गुले तेन तरह नहीं दी है ठीक है अपकेत्य है रेस्ट वाली होगी ठीक है motion वाली सारी कित्य होगी है बिल्कुल डिटेल देवेच विद एक्जाम्पल्स, नेक्स्ट, देखो किन नावधी है कोश्चन है, जेकर F किन दे एककोल टू है जीरो दे, ता एक किन दे एककोल टू होगी, जीरो दे 1, 2 या 3, तो हमना राइट अंसर किया होगा, सारे बच्चा नूँ पाता है, आप फॉर्मूले हैगा अपने कोले, ठीक है, फोर्स दा, तो ये F जीरो है, तो एक्सलारेशन किया होगी, ओभी किया होगी, जीरो, ठीक है, 26 दा किया होगा फिर अपने कोले, जीरो, नेक्स अल दे एं, किसे वस्तु दी, दिशा बदलन लई, के हो जेहे बाल दी लोडन दी है, असंतुलित, संतुलित, दोवें, या कोई भी नी, एक कंसेप्ट दा, किसे भी बच्चे नू रहा नी गया होना, जेड़े बच्चे ने अपने लेक्चर लाए है, केड़ा वाला जेड़ा गती पैदा करदा है, मतलब मूवमेंट पैदा करदा है, तो अपने कुल किया होगा, असंतुलित बाल, किसे वस्तु दी दिशा बदलन लई, असंतुलित बाल दी, लोड उन दी है, नेक्स चल दे है, त्याननाल एक होनों दारन भी दिती होगी है, त्याननाल तुसी देखनी है, मैं कोस्तन रीड करदा है, रबड दी गेंदा है, ठीक है, उन्हों हथानिया, हथेलिया विच राक्के, दबाउन समें, किस तरह दा बाल लगदा है, असंतुलीत, संतुलीत, दोंई या कोई भी नहीं, देखो, इन्हों दे विच किया है, एक राइट न अन दे तुसी, एक लेफट न अन दे दबाब आ रहे हो, बोल दे उपर, ठीक है, मालों अपने हैंड है, इते तुसी दबाब आ रहे हो, बोल दे उपर, ठीक है उन्य विच केढा बाल लग रहे है, कोड़ दी मॉमेंट नी हो रहे, ही 친 threatens मतलब जे बाल लो नाल मॉमेंट नी हो रहे है, तो केढा बाल लगऊँगा फिर, संतोलीत बाल very good, ठीक है, केढा लगएगा नंबर दो, संतोलीत बाल बल लग रहे है पर moment नहीं हो रही ओद्रों भी दबाँ पह रहे हैं और नहीं 50% force ओद्रों है 50% ओद्रों है moment हो नहीं रहे है बल जरूर लग रहे है तब पर फिर केड़ है संतुली तबल next है गोली चलन तो बाद गोली ये ते बंदूक दा कुल समवेग किना होंदा है 0 गोली तो बाद दुनदा है बंदूक तो बाद दुनदा है या कोई भी नहीं अमनों राइट अंसर किया होगा है मैं खुद जड़ियां ओप्शन्स लिखिया है यह नहीं की कोई बुक है गिया है जाओना विचो ओप्शन्स लेक लिए हो में कोपी मारे हो यह है तुसी खुद देखोंगे बहुत यूनेक ते बहुत वदिया कोस्तन देख नो मिल लग जोइन किताँ, जोइन कार लो और सारीán आंसर किवा गया थौनों मिल दिया रही है टाइम टो टाइम समवेग दाइट सösही मातर किया है केजी, केजी मीटर स्केर, सेकिंड ठीक है, केजी मीटर सेकिंड दला अपने कोले फेर दीप two time, अपना राइट अंसर किया औग, फिर जी मीटर माइनस 1 माइनस 1 ठीक है यह दो में सेम ही है यह थे आजान दहीं न सोचो कि सारने होर कराया है सी नेक्स चल दियां पाउन लो देखो कोस्चन देख्यो तुसे खोद अंदा जला लेओ कि किनना एफड लाया गया न्यूटन बाल लाया जड़ा एग किलो ग्राम पुंज वाली वस्तूते लगण मगरों उस विच डैश परती शेकेंट परवेग उत्पन कर दाए एग किलो ग्राम दा जड़ा पुंज शायँ ठीक है वस्तूता ऑन्दे तेख न्यूटन बाल लाया गया एक किलोग्राम वस्तूते पुण जाली वस्तूते ओंदे विचो किन्ने जड़ा कैलो मेटर प्रती सेकंड पर वेग उत्पन करूगा 500 मेटर 100 मेटर एक मेटर या दास मेटर हमना राइट एंसर किया हुगा किन्ना करूगा एक मेटर बस इनना याद राख लो तो नू किसे भी तरह दा कोई भी मोल्ड करके पुछे आ जावे कोश्तन तुसी चौप गर एंसर लायाना है देखो उनने थे गल लगी थी कि एक किलोग्राम दी एक मेटर दास किलोग्राम दास मेटर सो किलोग्राम होने देखो सारा कंसेप्ट क्लियर हो गया न जेडे बच्चया नहीं बता सी होंनों उन्होंनों भी बता लाग आ पलान जो पंजाह यार पोचल है उननने к्वेसिन काट के अपनीत एंसर लायाना है दरीनु छडी नाल देखो उन अपना राइट अंसर किया होगा थर्टी सेकेंड अपने को राइट अंसर आएगा जड़ी विराम जड़ता करन क्योंकि यह तूड है ठीक है और राम वस्ता देविच्छ जदोने चड़ी लाइन दिया तो अपने आपनों किया पुरानी स्थीती देविच्छ दोड़ता है सिर्फ एक चीज रिस्मोंस जिनने भी बच्चे देख रहे हो लाइक जरूर करके जायो यह ना सोचे हो कि नहीं करना है इंदेन अलक्सान नों कोश नहीं मिला सिर्फ मोटिवेशन मिलू कि बच्चे नों साड़ा वरकेड़ पसांद आ रहे है तक सम्वेग व दोड़ी ताँ जो किया हो उच्ची सिलांग मार सके ठीक है नेक्स सल देया है अदो में कोश्टन ते आंच रखे हो एक किलोग्राम पार किन्ने न्यूटन दे बराबर होंदा 9.5, 9.1, 9.7, 9.8 एथे बिच्चे न्यूटन लाले हो बस ठीक है यह ना सोचे हो कि लिखया न न्यूटन दे बराबर होंदा अग्गो फिर एक न्यूटन किन्ने किलोग्राम दे बराबर होंदा दस होन किया आएगा 0.102 ग्राम 0.342 ग्राम 0.416 ग्राम 0.142 ग्राम ताम ना राइटन सरेंदा किया होगा राइटन सर आपने को लाएगा 35 दा वो आएगा 0.102 ग्राम त सारे बच्चे दसके जायो रुक्वेस्ट है लाइक शेर कमेंट भी गार जियो ते दसके भी जुरूर जायो कि में दा लगया था नू लेक्चर नमा देखन नू कुछ मिलिया के बोर होए यह बोहत वदिया त्यारी हो रही है ताम ही दास दियो अपा नेक्स चेप्टर होन ज यह लेक्चर मिल जूगा थर्ड चेप्टर दे मॉस्ट इमोड़न एमसी क्यू मिल देया नेक्स्ट क्लास देवेच बहुत बहुत अन्वान